Hello Friend, Blessing Commerce Story में आपका एक बार फ्रिस्वावत है आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं Course of Capital Series Part 1 Actually, Corona की वज़े से बच्चों को बहुत जादा प्रब्रम आ रही है Sixth semester के हमारे जो बच्चे हैं पंजाब उनिवस्टी को जो डिलॉंग करते हैं तो उनकी exams आने वाले हैं लेकिन Corona की वज़े से वो कहीं पे भी coaching नहीं ले सके तो on the demand of just my sixth semester student मैं ये आज का वीडियो बनाने जा रही हूँ जिसमें हम Post of Capital chapter जो है हम ये पूरा ही क्या करेंगे? Cover करेंगे along with practical sums देखिए आज की हमने जो Post of Capital है उसमें कौन-कौन से topic आज cover कर रही है First हम cover करेंगे definition of post of capital इकली जब भी आप कोई भी chapter करते हैं देन उसकी definition करनी क्या होती है? Must होती है आप वहाँ पर अगर theoretical question आता है और उसको अगर definition के साथ start करते हैं तो आप बहुत ही अच्छा score कर सकते हैं इसे sum लेंगे which are based on irredeemable debt ठीक है जी? तो इन sums को पुरी तरे अच्छी तरे समझने के लिए हम आप आज की series जो है वो start करते हैं तो first हमारे पास क्या है? Definition Definition of post of capital देखे कोई भी topic समझना है तो उससे पहले उसकी definition को समझना जिरूरी होता है तो post of capital is the minimum required rate of earning देखे जो हमारा cost of capital है यह क्या है? आपके पास minimum कम से कम required rate of earning है और the cut-off rate of capital expenditure यहां फिर आप इसको क्या कह सकते हो? cut-off rate और यह definition जो है वो Solomon Agra ने हमें दी है ठीक है जी? यह आपको practical point of view से मैं करवाने जा रही हूं कि आपके पास post of capital अगर सम आता है तो उसकी definition क्या होईगी? अब देखे इसने बोला है कि जो post of capital है वो minimum required rate of earning है तो कम से कम जो उसका एक rate है वो हमें जो मिलता है उसको हम क्या कहते है? cost of capital अब जी किसका rate मिलता है? यह cost of capital कैसे बन के आया? तो इसकी कुछ ना कुछ हमारे पास क्या है? history है तो यह क्यों बन के आया? हम क्यों calculate करते हैं यह cost of capital देखिए जब भी कोई company जो है वो अगर start होती है हमारे पास अगर कोई company जो है जब वो start करती है तो जब भी वो start करती है तो उसको अपने day to day operation करने के लिए क्या चाहिए होते है ना जो funds चाहिए होते हैं क्या company को उन funds की कोई cost पे नहीं करनी परती? No, this is the wrong notion तो अगर company कोई भी source of finance raise करती है तो उसको कुछ ना कुछ उसकी क्या पे करनी परती है राजे? Cost पे करनी परती है तो वो जो cost पे करनी परती है उनको funds के लिए हम उस term को क्या कहते है cost of capital तो हम उसको क्या कहते है अपनी cost of capital होते है तो यहाँ पे देखिए आपके पास क्या होते है sources of finance हमने कोई company अगर start करनी है तो उसके लिए funds चाहिए होए है तो आपके पास कौन से sources of finance हो सकते है आपके पास debenture हो सकते है company debenture issue करके क्या ले सकती है पैसे इकठा कर सकती है या फिर वो preference shares issue करके पैसे इकठा कर सकती है या फिर वो equity share कर सकती है या फिर एक और हमारे पास source आता है that is retained earning हमारे six semester के बच्चे हैं तो मैं assume करें कि उनको retained earning का मतलब पता होगा तो यह मेरे पास sources of finance हैं जो company use करती है तो debenture अगर company use करती है तो आप लोगों में पढ़ रखा है कि debenture को use करने के लिए company को अपने debenture holders को क्या देना पड़ता है? इंटरस्ट, preference और equity shareholders को company क्या provide करती है राचू? dividend provide करती है ऐसे ही अगर company retained earning अगर choose करती है the source of finance तो उसको अपनी opportunity cost को fordon करना पड़ता है तो यह सारे sources को अगर company use करती है तो उसको कोई ना कोई क्या यहां पे देनी पड़ रही है cost pay करनी पड़ नहीं है तो इसी को ही हम अपना क्या बोलते हैं? जी, cost of capital जो company capital use कर लिया है उसके against उसको कुछ ना कुछ cost देनी पड़ेगी अब जब cost की बात करी जाती है तो cost always क्या होनी चाहिए? राजू minimum होनी चाहिए तो इसी लिए हमने जब अपने definition पीछे पड़ी थी तो हमने definition में करा था राजे ये रहा कि it is a minimum required rate of earning तो minimum required rate of क्या होती है? earning होती है किसके against हमारे capital expenditure के against तो ये सारा concept क्या होता है? cost of capital क्या होता है? कि जो भी company ने forces of finance क्या करने है use करने है उसके लिए आपको कुछ cost पे करने पड़ती है और उस cost को हम क्या होते हैं? cost of capital भूले है फिक है जी? meaning आपको clear हो गया होगा hopefully अब हम देखते हैं component of cost of capital cost of capital के कौन से component है? cost of capital जो है हमारे पास इन तीन component से बन कर आती है r0 प्लस b प्लस x अब इन सभी का क्या क्या मतलब रहने वाला है? यहाँ पे देखिए जो हमारे पास r0 है यह क्या है आपके पास? यह आपके पास क्या है? 0 level risk है 0 level risk बी फॉर क्या होता है जी? बी फॉर यहाँ पे ले रहे हैं business risk और f4 यहाँ पे यह बात कर रहे हैं finance risk इन तीनों को जब हम plus कर देते हैं तब हमारा क्या आता है? cost of capital अब आप कहेंगे कि यह k क्या हुआ? k क्या है राजे? यह आपके पास क्या है? symbol है symbol किसका है राजे? symbol of cost of capital cost of capital के symbol को आप किस से denote करते हो? k से denote करते हो तो cost of capital का symbol होता है k और इसको हम तीन component को aggregate करके find out करते हैं R0, 0 level risk B4, business risk F4, finance risk अब इन तीनों component को plus Q करा जाता है? अब आप देखिए आपके पास 1 crore की क्या है? capital है अगर आप वो 1 crore की जो आपके पास capital है अगर मैं उस 1 crore की capital को किस में डाल देती हूं? जब बैंक में रख देती हूं तो बैंक वाले मेरे को मेरी FD अगर मैं करवा देती हूं तो एक minimum rate of return वो every year में को देते रहेंगे है ना? तो उसमें मेरे पास कोई भी risk नहीं होगा बैंक वाले अगर में पास पैसा है मैं उसको बैंक में लख देती हूं और मेरे को return आनी शिरू हो जाएगी तो एक तो यह हो गया business risk अगर मैं उसी पैसे को business में लगा देती हूं तो in the form of profit मेरे पास कुछ ना कुछ क्या आने वाली है return आने वाली है finance risk finance क्या होता है कि आपके पास finance है आप कहीं उसको दोगे तो उसके वापिस आने या ना आने का आपको क्या बना रहता है risk रहता है तो एक वो भी certainty होती है कि हाँ maybe वो में को वापिस ना मिले तो जो ये आपका cost of capital है कि आपकी वो cost of capital जो होनी चाहिए वो किसके इकवल होनी चाहिए इन तीनों component को plus करके जो amount आएगा जो rate आएगा वो आपका cost of क्या होना चाहिए जो capital होना चाहिए तो that's why हमने बोले के minimum rate of return ठीक है ना तो हमें वो minimum rate of return कैसे decide रना चाहिए तो वो इन तीन component को plus करके हम अपने उस minimum rate of return को क्या कर सकते हैं find out कर सकते हैं ठीक है तो component of cost of capital R0 plus B plus F R0 is zero level risk B for business risk F for finance risk तो ये तीन मेरे component of क्या है cost of capital है अब देखिए आपके पास हमने symbol की बात करी है तो symbol की जब मैंने बात करी थी राजू तो उसमें आपके पास ये sources of क्या है आपके पास finance है तो आपको मैंने अभी बताया है कि जो आपके पास cost of capital का symbol है वो क्या उनसा है लाजू? K तो अगर आपको dimension का symbol जानना है तो K is cost of capital D for क्या हो जाएगा? Dimension ऐसे ही अगर preference share की cost जान नहीं है तो हमारा क्या हो जाएगा? इसको हम use करते हैं PR और equity share के लिए हम use करते हैं K E retained earnie के लिए हम use करते हैं K R तो ये K सभी में जो कोमन आ रहा है जो ये हम K use कर रहे हैं K किसके लिए कर रहे हैं? यहाँ पर हम K use कर रहे हैं? सभी में ही देखे के, K, K, K ये जो K use कर रहे हैं ये symbol है आपका cost of capital का तो ये cost of departure ऐसे लिखेंगे हम तो ये symbol आपको याद करने पड़ेंगे cost of departure, cost of preference share, cost of equity share, cost of retained earning तो ये हमने अपने component as well as symbol जो हैं वो clear कर लिए हैं अब यहाँ पर देखे हमारे पास sources of finance हो गई अब हम देखते हैं कि इसको compute कैसे करना है हमारी जो cost of capital है इसको हम compute कैसे कर सकते हैं? कमपूटेशन और cost of capital cost of capital को compute करने के लिए हमारे पास दो मैंथर हैं एक तो है specific source of finance का आप capital of cost of capital find out करतोगे एक आप उन सारे component का weightage average find out करतोगे तो पहले हम यह सीखेंगे कि specific source of finance का कैसे find out करते हैं तो उसके बाद जब यह topic हो जाएगा then we move to the weightage average तो आज की जो इस वीडियो में हमने cover करना है वो specific source of finance को cover करना है तो यह रिखिए हमने अभी यहाँ पे discuss करा था यह मेरे पास different sources of क्या है finance तो हमने debenture का cost of capital find out करेंगे हम preference shares का करेंगे equity shares का करेंगे और retained earning का अलग specific source का cost of capital find out करेंगे अब cost of debenture तो आज हम सिरुफ एक अपना क्या करने वाले है cost of debenture को हम क्या करेंगे calculate करना सिखेंगे जो यह cost of debenture है इसको मैंने दो पार्ट में क्या कर रखा है राजू divide कर रखा है एक तो आपके पास होते है irredeemable और एक दूसरे क्या होते है आजू आपके पास redeemable debenture redeemable जिसको after certain time आप क्या कर लोगे redeem कर लोगे वापिस मिल जाएगी आपको amount जो पूरा is redeemable जो पूरे lifetime में आपको amount जो है वापिस नहीं मिलती है जब आप competition करोगे तो competition के time पे हम दो cases के अलग-लग formulas करेंगे before tax और after tax ऐसे ही redeemable में भी before tax और after tax करेंगे ठीक है जी तो आज की वीडियो में मैं जस्ट आपको is redeemable cases जो है वो cover कर वाँगी next वीडियो में हम redeemable के बारे में बात करेंगे तो चलिए शिरू करते हैं is redeemable cost of dementia को हम calculate कैसे करते हैं देखिए जो is redeemable dementia है उसको two kind में आप क्या करोगे formulas को divide करोगे कौन से kind में first करेंगे हम issued at part और दूसरा कर रहे हैं issued at discount और print खीक है जी तो पहला हम कर रहे हैं अपना कौन सा formula करेंगे बच्चा first हम formula करेंगे जब हमारे पास जो debentures हैं वो क्या हो रहे हैं पार पे issue हो रहे हैं तो उस case में आपके पास formula क्या आने वाला है interest divided by proceed into hundred और ये मैं कौन सा case कर रहे हैं पहले आपके पास before text और ये कौन से हैं जी आपके पास is redeemable is redeemable ठीक है is redeemable case कर रहे हैं और before text कर रहे हैं तो formula लगने वाला है interest upon proceed into hundred ठीक है तो ये आपके पास formula था पार का और before text का और अगर ये ही वाला case में मैं किस में जाती हूँ आपके पास after text जाते हैं तो कुछ भी नहीं होने वाला सिरफ एक आपके पास ये ही देखिए I4 क्या मैंने पर रहा है था आपको interest क्योंकि debenture पे हमें क्या मिलता है interest P4 मैंने यहाँ पे क्या करी है proceed और हमने after text करना है तो इसके साथ one minus क्या लग जाएगा T T4 text rate और इसको multiply आपकर दोगे 100 के साथ ठीक है जी तो ये मेरा कौन सा case हा रहा है बच्चू ये मैंने issued at par का case करवाया आपको और before text और after text का मैंने formula करवा दिया आपको ठीक है जी अब हम बात कर लेते हैं कि अगर ये formula किस के साथ हो अगर आपके पास ये किस पे निकल के आता है discount या premium अब आपको पता ही होएगा discount का मतलब क्या रहता है जब 100 की चीज आपको let's suppose उस पे 20 रूपीज क्या है राचे discount है कितने की मिल रही है 80 की मिल रही है और premium के case में 100 की चीज आपको plus 20 करके यहां पे कितने की मिल रही है वांट पूली की ठीक है यह discount और premium का एक मेंने क्या fundamental करवाया है अब formula क्या होने वाला है इस case में formula भी क्या रहने वाला है आपका बिल्कुल same रहने वाला है discount या फिर कौन सा case है आपके पास premium का case है तो formula पूला भी ऐसी रहने वाला है एक आएगा before tax और एक क्या आएगा आपके पास after tax before tax के case में interest upon net proceed यहां word मेंने कर दिया net proceed net proceed मतलब discount का case है तो एक की रुपीज आजाएंगे premium का case है तो 120 रुपीज आजाएंगे into 100 और अगर यही formula after tax में लगाऊंगी तो मैंने क्या करना है interest upon net proceed और इसको मैं राजू किसके साथ multiply करने वाली हूँ 1-t के साथ नहीं दिख रहा कोई बात नहीं इसको रिएस करके हम लिख देते हैं तो अभी हम कर रहे हैं कौन सा formula करते हैं हम after tax कर चीक है कौन सा formula करते हैं हम after tax after tax में कुछ भी निकरना यह interest upon net proceed रहना है और यहाँ पर 1-t क्या कर देना t into 100 तो यहाँ net proceed discount और premium के case में 80 या फिर कितने रुपीज आ जाने हैं आपके पास 120 रुपीज आ जाने हैं जैसा कि case होगा उस according ठीक है जी तो यह हमने क्या करे हैं formula अपने discuss करे हैं irredeemable के case में before tax and after tax और अगर पार पे हो तो कैसा formula लगेगा discount या premium पे हो तो क्या formula आपका apply होगा ठीक है जी अब एक sum देख लेते हैं इसका कि sum करके आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा तो irredeemable के case में हम यह sum कर रहे हैं sum कह रहा है एक्स लिम्टिड इशूर रुपीस 50,000 8% diventure अब 8% क्या है interest rate है diventure का at par कौन सा case है par का case है tax rate कितना के रखा है 50% compute post of capital ठीक है जी हमने अपना post of capital जो है वो क्या करना है compute करना है तो चलिए करते हैं हम कैसे करेंगे इसको sum को अपने लेखिए पहले तो मैं अपना formula लिखूँगी पहले तो मेरे पास ये कौन सा case है before tax है कि after tax है after tax है तो इसका symbol क्या होगा post of capital debenture लिखा जा रहा है और एक बात और रहे गई ही बतानी आपको कि यहां after tax है तो a पर जाएगा और अगर यहां पे क्या होता रजू before tax होता तो उसका symbol रहना था के debenture और ठीक है यह symbol की बात कर भी हूँ और यहां पे अभी मेरा sum tax rate के साथ आया यह यह after tax वाला sum है तो post of capital of debenture after tax इसका पहले आप formula लिखोगे interest upon proceed 1-t into क्या डालोगे 100 तो देखिए मैं को क्या क्या चाहिए एक मैं को interest चाहिए tax rate बता होना चाहिए और fee बता होना चाहिए तो देखिए हम interest की पहले अपनी क्या कर लेते हैं calculation working notes अपने देखते हैं हमने करने हैं working notes interest की calculation आपको आती होगी 50,000 के आपके क्या है debenture है और उसके उपर वो कितना percent बोल रहा है 8% बोल रहा है तो ये 1% calculate करके आपके पास जो amount आ गई है वो कितनी आ गई है 4,000 ठीक है जी proceed का क्या मतलब है यहाँ पे तो हमारे पास पार पे ही है तो 50,000 ही रहने वाला है और tax rate आपको 50% दे दिया तो यहाँ पे जो मैं tax rate करने वाली होंगी न वो point क्या ले लूँगी 5 ले लूँगी ठीक है तो यहाँ पे आपने अब क्या करना है हम यह अपनी जो values है यह फिल कर दो ठीक है राजू यहाँ पे देखो आए फोर कितना था 4,000 डिवाइड बाई कितना कर दो 50,000 1 minus 0.5 tax rate इंटू 100 यह आप अपनी क्या करिए calculation करिए और यह calculate मेरे पास कर करा के जो answer आने वाला है वो आपके पास answer आ जाएगा यहाँ पे 4% आप calculate कर लीजिए नदू तो यह मेरे पास पहला question जो था वो क्या था आपके पास proceed का था अब next question देखते हैं कौन सा है next question कहता है एक्स लिम्टेड इस्यू रूपीस 50,000 8% इवेंचर अट 10% प्रीमियम कितना ले लिया यहाँ पे मैंने 10% देख स्रेट इस 60% एंड कंप्यूट पोस्ट ओफ और हमने अपनी कोस्ट ओफ कैपिटल जो है वो कंप्यूट करनी है खीक है सारा कुछ वैसे है बस इसमें मैंने कौन सा केस डिसकस करने की ट्राइ करी है प्रीमियम वाला केस जो है वो ट्राइ करा है कि मैं आपसे वो डिसकस कर सकूँ तो अगें फर्स्ट ओफ ओल हमें सबसे पहले अपना फोर्मूला देखिए देखना पड़ता है टैक्स रेट दे रखा है तो यहां पे मेरा फोर्मूला कोस्ट ओफ डिवेंचर ए के साथ लिखूंगी आए अपोन नेट परसीड वान माइनस टी तो यह मेरे पास आगया अब मैं अपनी साल क्या क्या करना है तो यहां पे जो मेरे पास इंट्रस्ट आने वाला है तो आइठिंक वही हमारी पिछली वाला ही है फिफ्टी थाउजंट इंट्व एट परसेंट यह आपके पास करके आजाएगा और यहां पे मैं देखती हूँ नेट परसीड किती है फिफ्टी थाउजंट फिफ्टी थाउजंट प्लस प्रीमियम प्रीमियम कितना है फिफ्टी थाउजंट का मेरे को क्या करना है बचा टेन परसेंट करना है तो टेन परसेंट देखते हैं अगर क्याता है यह यह 10 परसेंट करना है तो यह 50,000 प्लस 5,000 इक वे तो कितना आ गया यह मेरे पास 55,000 दन तो अब यह मैं अपना मेरे पास अब मैं अब इसको फिल करके देख लेती हूँ इंटरस्ट कितना था बच्चु मेरे पास 4,000 डिवाइड़ बाई यहां पर अब नेट पुरसीड मेरे पास प्रीमियम का केस है तो 55,000 वान माइनस 0.6 60,000 है न आपका रेट जो है तो यह कैलकुलेट आप अब करिए और यह कै 2.91 परसेंट कितना आएगा यह करके 2.9 यह आप अपना कैलकुलेट कर लेना चाहिए तो यहां पर हमें क्या लगाना है ठीक है 2.91 परसेंट जो है वह आपके पास कैलकुलेट करके है तो फंडामेंटल बस यही था कि नेट परसीड जो है यहां पर हम प्रीमियम वाली लेन नेक्स कोश्चन है अब यह कौन सा केस है एक्स लिम्टेड इस्यू रूपीर 50,000 एक परसेंट डिवेंचर एट 5% डिसकाउंट आपको दे रखा है 5% टेक्स रेट है आपका 50% और कंप्यूट करना है हमें कोस्ट ओफ कैपिटल ठीक है तो अब यह मेरे पास डिसकाउंट वाला केस है इसको हम डिसकस कर लेते हैं कि कैसे करना है अगें मेरा पॉर्मूला क्या कहता है अभी तक तो याद भो गया हो गया आपको के डी ए इंटरस्ट अबोन नेट परसीड वान माइनस 3 इंटू 100 अब यहां पर मैं अपने वर्किंग नॉट्स कर लें वर्किंग नॉट्स कहते हैं मेरे पास इंटरस्ट तो वही वाला ही रेट चल रहा है आपके पास 50,000 इंटू वट एट परसेंट अब एक बात देखिए कि जो आपने इंटरस्ट की कैल्पुलेशन करनी है वो आपने फेस वैल्यू पे करनी है ठीक है ना चाहे वो डिसकाउंट पे जा रहा है चाहे वो प्रीमिम पे जा रहा है हमें उसको नहीं मेंटर करना 50,000 पे ही यहां प पे ही 55,000 जैसे हमने लास केस किया है आप यहां डिसकाउंट करेंगे तो उस पर सीड़ पे कैल्कुलेट कर देते हैं इंटरस्ट नहीं फिर आपके पास अब हमने निकालनी है नेट परसेंट तो नेट परसीड है मेरे पास 50,000 माइनस डिसकाउंट है ना तो मैं माइनस करत तो यह कैल्कुलेट आपके पास करके कितनी अमांट आती है 47,000 47,500 तो यह मेरी नेट परसीड थी चलिए अब हम इसको फिल कर देते हैं आप ना फिल करके मारे पास इंटरस्ट कितना आ रहा है बच्छों 4000 प्रसीड कितनी है और टेक्स रेट मेरे पास है 50% 0.5 इंटु 100 अब यह आप अपने कैल्कुलेटर की हेल्प से कहा कर लेजिए कैल्कुलेट करिए यह कैल्कुलेट करके आपके पास अंसर आ जाने वाला है 4.21% ठीक है जी तो यह हमारे पास इरडी मेंबर डिवेंचर थे डिसकांट पे अब जो नेक्स हमारा जो सम्हाने वाला है डैट इस रेली वेरी इंपर्टेंट देखे इसमें हमने एक नेया पॉइंट डिसकुस करा है एक्स लिम्टिड इशू रूपी इस वान लैक नाइन परसेंट डिवेंचर एट तैन परसेंट प्रिम्यम पे चला है लेकिन यहां पे एक नेया पॉइंट आ गया है पोस्ट ओफ फ्लोटेशन आपने जब पोस्ट जो डिवेंचर इशू करें तो उस टाइम पे कुछ फ्लोटेशन पोस्ट लगी है कितनी लगी है तू परसेंट एंड टैक्स रेट इस सिक्टी परसेंट कम्प्यूट पोस्ट ओफ कैपितल ठीक है तो यहां पे फ्लोटेश होती है देखिए अगें फोर्मूला आफ्टर टैक्स का है के दी ए इंटरस्ट अपोन नेट परसीड वान माइनस टी इंटू हंकर तो इस केस में हमारे फ्लोटेशन कोस्ट को कैसे करना है वो हम देखेंगे वर्किंग नॉट्स वर्किंग नॉट्स में पहला मेरे पास इंटरस्ट का पॉइंट आता है वान लैक है वान लैक के उपर मेरे को नाइन परसेंट जो है वो क्यादर देना है कैल्कुलेट तो यह आ जाएगा नाइन थाउसन ठीक है फिर उसके बाद मैं किसमें इंटरस्टेड हूंजी नेट परसीड में तो जो नेट परसीड है वो देखिए एक तो आपके पास वन लैक है वन लैक में आप प्लस करने वाले हो प्रीमियम को पहले ठीक है पहले यहां तक लेते हैं तो वन लैक प्लस 10,000 प्रीमियम आ जाएगा आपका कैल्कुलेट करके तो यह आ गया इतना अब इसमें से आपको 2% जो फ्लोटेशन पोस्ट है उसको डिड़क्ट करना है अब वो जो फ्लोटेशन पोस्ट है वो किस पे कैल्कुलेट होएगी क्या होगा पॉइंट इस तो वो 2% जो है जो कैल्कुलेट होगी वो होगी आपके पास 1,10,000 किस पे होगी राजू 1,10,000 ठीक है तो यह आपके पास कैल्कुलेट्शन आप करेंगे और यह करने के वाद आपके पास अमाउंट आ जाएगी 107,800 तो यह आपके पास क्या जाएगा नेट पॉर्सीड आ जाएगा ठीक है जी अब हमारे पास यह सारा कैल्कुलेट हो चुका है अब जस्ट इसमें यह हमने पॉइंट करा है कि अगर आपके पास फ्लोटेशन आता है तो फ्लोटेशन जो कोस्ट होगी वो आफ्टर दा स्टर्समेंट ऑफ डिस्काउंट पेrim करना है सिमपल्स यहांट उन लैक्त भी करती है वैसे आप नहीं अब हम इसको फिल कर दे करते है है जो जो क्या आई हैं, Amounts आई हैं, तो मेरे पास Amount आई है, एक तो आपके पास Interest आया है, Interest आपके पास कितना आया था? 9000, divided by what? 107 and 800, 1 minus 0.6 into 100 और ये आपके पास Calculate करके आने वाला है, 3.34 percentage, ठीक है जी? तो यहाँ पे हमने Flotation Post को डील करा है, कि Flotation Post को कैसे करते हैं, तो राजू, यह आज का हमारा वीडियो था, इसमें हमने Irredeemable Deventure को क्लियर करा है, नेक्स्ट वीडियो हम रडीमेबल की वेंचर लेकर आएंगे, और ट्राइ करेंगे कि यह Corona period से पहले पहले, आपके में Maximum जितने chapter cover को सकते हैं, वो डिटेल में हम आपको cover करवानी चाहिए. Thank you, have a nice day.